हेलो स्टूडेंट्स, मैं aziz bohra आप सभी का apna wala यूट्यूब चैनल में स्वागत करता हूं। इस वीडियो से और यूट्यूब से मेरी जो भी अर्निंग होगी या जो अर्निंग हो रही है उसका 10% गरीब बच्चों को फ्री एजुकेशन प्रोवाइड करने में किया जाएगा, तो सपोर्ट करते रहिए। तो आज हम 11th class physics chapter number 7 system of particles and rotational motion का टॉपिक पढ़ेंगे, theorem of parallel axes. इस टॉपिक को मैं बहुत ही अच्छे से, बहुत ही ईजी वे में एक्सप्लेन करने वाला हूं, इसलिए इस वीडियो को पूरा देखिएगा। और अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिलते रहे। तो क्या है आज का हमारा टॉपिक? आज का हमारा टॉपिक है theorem of parallel axes. इसके पहले हमने पढ़ा था theorem of परपेंडिकुलर एक्सिस। तो जो theorem of परपेंडिकुलर एक्सिस था वो किसके लिए एप्लीकेबल था? सिर्फ वो सिर्फ टू डायमेंशनल बॉडी, मतलब एक प्लेन में अगर कोई बॉडी है, एक प्लेनर बॉडी है, प्लेनर बॉडी मतलब अगर कोई टू डायमेंशनल बॉडी है तो उस टू डायमेंशनल बॉडी के लिए ही एप्लीकेबल था। लेकिन ये जो हमारा पैरेलल एक्सिस थ्योरम है या theorem of parallel axis जो है, ये सभी शेप की बॉडी के लिए एप्लीकेबल है, कैसा भी शेप हो, स्फेयर हो या फिर क्या हो, सिलेंडर हो या क्यूब हो, कैसा भी शेप हो, सभी शेप के लिए ये थ्योरम अप्लीकेबल है। तो ये थ्योरम क्या कहता है कि अगर हमारे पास कोई एक रिजिड बॉडी है, if we have a rigid body of any shape, ठीक है, उसमें ये हमारा क्या है, सेंटर ऑफ मास, उसको हमने नाम दे दिया ओ। इस सेंटर ऑफ मास से एक एक्सिस पास हो रहा है, इस एक्सिस को हमने क्या नाम दे दिया, जेड। अब ये जो एक्सिस है, ये एक्सिस कहाँ से पास हो रहा है, सेंटर ऑफ मास से। इस एक्सिस के पैरेलल अगर हम कोई सा भी एक्सिस ले, अगर हमें इस एक्सिस के अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया पता है, if we know that the moment of inertia about this axis which is passing through the centre of mass, कि इस एक्सिस के अबाउट हमें अगर क्या पता है, मोमेंट ऑफ इनर्शिया, अगर वो हमें गिवन है, सपोज करो वो कितना है, I Z, तो अगर इस एक्सिस के अबाउट हमें मोमेंट ऑफ इनर्शिया पता है तो हम इसके पैरेलल अगर कोई भी एक एक्सिस ड्रॉ करें, इसके पैरेलल अगर हम कोई भी एक एक्सिस ड्रॉ करें तो उस एक्सिस के अबाउट हम मोमेंट ऑफ इनर्शिया कैलकुलेट कर सकते हैं। ये थ्योरम क्या कहता है कि सेंटर ऑफ मास से पास होने वाले एक्सिस के अबाउट अगर हमें मोमेंट ऑफ इनर्शिया पता है तो हम इसके पैरेलल अगर कोई सा भी दूसरा एक्सिस ले, यहाँ पर ले, यहाँ ले, यहाँ ले, कहीं पर भी ले, इस एक्सिस के पैरेलल है अगर वो दूसरा एक्सिस, तो उस दूसरे एक्सिस के अबाउट हम क्या कर सकते हैं, मोमेंट ऑफ इनर्शिया कैलकुलेट कर सकते हैं। तो हमने इस जेड एक्सिस के पैरेलल एक दूसरा एक्सिस ले लिया, इस एक्सिस को हमने क्या नाम दे दिया, जेड डैश।
इस एक्सिस के अबाउट हमने क्या किया, एक दूसरा एक्सिस लिया और उस एक्सिस को हमने क्या नाम दे दिया, जेड डैश। तो अगर जेड एक्सिस के अबाउट हमें मोमेंट ऑफ इनर्शिया पता है, सपोज करो कितना है आई जेड, तो हम इस जेड डैश एक्सिस के about moment of inertia calculate कर सकते हैं। उसको हम रिप्रेजेंट करेंगे आई जेड डैश से। उसको किससे रिप्रेजेंट करेंगे, आई जेड डैश। हमने कंसिडर कर लिया कि इन दोनों एक्सिस के बीच का परपेंडिकुलर डिस्टेंस कितना है, ए। इन दोनों एक्सिस के बीच का परपेंडिकुलर डिस्टेंस, परपेंडिकुलर डिस्टेंस मतलब शॉर्टेस्ट डिस्टेंस। इन दोनों एक्सिस के बीच का शॉर्टेस्ट डिस्टेंस हमने कितना कंसिडर किया, ए। और इस रिजिड बॉडी का मास कितना कंसिडर कर लिया हमने, कैपिटल एम। तो पर theorem of parallel axes क्या कहता है, वो कहता है कि I Z dash is equal to रहेगा I Z plus M A square. Theorem of parallel axis क्या कहता है कि I Z dash is equal to क्या रहेगा, I Z plus M A square, where I Z dash is moment of inertia about any axis, कोई सा भी एक्सिस हो सकता है। I Z dash is moment of inertia about any axis. I Z क्या है, moment of inertia about the axis which is passing through the centre of mass. I Z क्या है, उस एक्सिस के अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया जो कहां से पास हो रहा है, कहां से पास हो रहा है, जो सेंटर ऑफ मास से पास हो रहा है। एम क्या है, मास ऑफ द बॉडी, उस बॉडी का मास। और ए, ए क्या है, इन दोनों एक्सिस, ये दोनों जो कि एक दूसरे के पैरेलल है, इन दोनों एक्सिस के बीच की डिस्टेंस या परपेंडिकुलर डिस्टेंस। तो इस थ्योरम को अगर हमें वर्ड में कहना है तो हमें सब पता होना चाहिए कि आई जेड क्या है, आई जेड डैश क्या है, आई जेड क्या है, एम और ए क्या है। तो देखो ये क्या है, ये आई जेड डैश है, वो किसके इक्वल है, वो इक्वल है सम, किस किस का sum, sum of I Z and M A square. I Z dash equal किसके इक्वल है, सम, किस किस का sum, I Z and M A square का सम। अब ये एम और ए स्क्वायर, इन दोनों का भी क्या है, प्रोडक्ट। एम और ए स्क्वायर का क्या है, प्रोडक्ट। तो इसको अगर हम वर्ड में कहें तो ये क्या है, मास ऑफ द, ये क्या है, प्रोडक्ट। किसका प्रोडक्ट, प्रोडक्ट ऑफ मास, ये है प्रोडक्ट, किसका प्रोडक्ट है, product of mass and square of distance between both parallel axis. M A square को अगर हमें वर्ड में कहना है तो हम क्या कहेंगे, product of mass and Perpendicular distance, square of perpendicular distance between both parallel axis. तो अब इस पूरे को अगर हमें वर्ड्स में कहना है तो उस वर्ड्स में कहेंगे तो वही हमारे पास क्या आ जाएगा, statement of theorem of parallel axis. तो वो स्टेटमेंट क्या रहेगा, बहुत थोड़ा सा टफ स्टेटमेंट है, ध्यान से सुनना, दो बार रिपीट करूंगा, बिल्कुल अच्छे से सुनना। तो क्या कहता है वो कि moment of inertia about any axis, moment of inertia about any axis is equal to moment of inertia about the axis which is passing through the center of mass. Moment of inertia, या और दूसरे वर्ड्स में अगर कहें कि I Z क्या है, moment of inertia about any axis. I Z क्या है, moment of inertia about the axis which is passing through the center of mass. तो ये जो I Z है, तो moment of inertia about any axis is equal to moment of inertia about any axis is equal to sum, sum of, किसका sum, sum of moment of inertia about the axis which is passing through the center of mass. ये क्या है, सम किया हमने, किस किस का सम किया, sum of moment of inertia which is passing through the center of mass and, and अब ये क्या है, product of mass of the body and square of perpendicular distance between both parallel axis. इसी को हमने वर्ड में बोल दिया। देखो क्या था, सेंटर, ये क्या है, moment of inertia about any axis is equal to sum of moment of inertia about the axis which is passing through the center of mass and product, product of mass of the body and square of distance, और वो भी डिस्टेंस कौन सी है, perpendicular, square of perpendicular distance between both parallel axis. This is theorem of parallel axis. तो वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा, कोई डाउट हो तो कमेंट में आप हमसे पूछ सकते हैं, कोई सजेशन हो तो भी कमेंट कर सकते हैं। तो अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, पसंद ना आई हो तो डिसलाइक कर दीजिएगा। तो आज की वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट टॉपिक पढ़ेंगे। बाय।